नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, भारत एक ऐसा सीक्रेट वेपन को बना रहा है जो पल भर में तबाही मचा सकता है और पलक झपकते ही दुश्मन के हथियारों को धुआं धुआं कर सकता है। और ऐसे ही हथियार पर अमेरिका की कंपनी लॉकहीड मार्टिन भी कार्य कर रही है, लेकिन जो हथियार भारत बना रहा है वो बेहद ही खतरनाक है और इस हथियार का नाम है दुर्गा लेजर तकनीक। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय बर्बाद किए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। दरअसल दोस्तों, दुर्गा लेजर तकनीक का इस्तेमाल भारत दूर से आ रही किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल को पलक झपकते ही नेस्त नाबूद कर सकती है और दुर्गा की स्पीड ना तो दुश्मन को संभलने का मौका देगी और ना ही हमले का कोई सबूत छोड़ेगी। और कई रिपोर्टों के मुताबिक दुर्गा की स्पीड तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड तक हो सकती है, जो इसे बहुत प्रभावशाली व सटीक बना देती है। दोस्तों, दुर्गा भारत के डीआरडीओ द्वारा सेना के लिए बनाया जा रहा एक सीक्रेट वेपन है और डीआरडीओ फिलहाल 100 किलोवाट और वजन में हल्के हथियार पर कार्य कर रहा है। और दुबई में हुए एक डिफेंस एक्सपो में चीन ने ऐसे ही एक हथियार जिसका नाम साइलेंट हंटर था, उसका मॉडल भी पेश किया। और ऐसे में दोस्तों, युद्ध के मैदान में एक से बढ़कर एक अत्याधुनिक हथियारों को देखने के बाद भी कई हथियार अभी हमारे सामने पेश नहीं किए गए हैं। और ऐसा कहा जाता है कि विश्व के तीन बड़े देश अमेरिका, रूस और चीन ने अपने बेड़े में कई ऐसे हथियारों को शामिल किया है जिनके बारे में दुनिया भी अनजान है। और ऐसा ही एक सीक्रेट वेपन भारत भी बना रहा है जो पलक झपकते ही दुश्मनों के उन्नत हथियारों को तबाह कर देगा। और यह हथियार एटम बम से भी खतरनाक माना जाता है। और भारत के सीक्रेट वेपन कहे जाने वाले हथियार को दुर्गा नाम दिया गया है। और दुर्गा का अर्थ है डायरेक्शनली अनरिस्ट्रिक्टेड रे गन एरे, जिसे वार एक्सपर्ट द्वारा तबाही का दूसरा नाम भी कहा गया है। दोस्तों, अब आप लोगों के दिमाग में एक सवाल उठ रहा होगा कि आखिर यह दुर्गा है क्या चीज़। तो आपको बता दूं कि दुर्गा रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ द्वारा सेना के लिए बनाया जा रहा एक सीक्रेट वेपन है, जिसकी अधिक जानकारी अभी तक सार्वजनिक नहीं की गई है। और दुर्गा को आम भाषा में एक लेजर वेपन भी कहा जाता है, जो बेहद सटीकता से किसी भी लक्ष्य को तबाह कर सकता है। और फिलहाल डीआरडीओ 100 किलोवाट और वजन में हल्के हथियार पर कार्य कर रहा है, जो जल्द ही सेना में सेवा के लिए उपलब्ध हो जाएगा। वहीं लेजर हथियार विकसित करने में अग्रणी प्रयोगशाला laser science and technology centre पहले भी एक 25 किलोवाट लेजर वेपन को डेवलप कर चुका है और इस टेस्ट वेपन की क्षमता 5 किलोमीटर थी। वहीं आपको बता दूं कि दुर्गा कोई नई परियोजना नहीं है, यह 2000 के दशक की शुरुआत में लॉन्च की गई थी और पिछले दो दशकों के दौरान विभिन्न रिपोर्टों में इस परियोजना के अस्तित्व का उल्लेख भी किया गया है और बेहद सुस्त गति से आगे बढ़ रहा है। इस प्रोजेक्ट ने असली रफ्तार 2017 के बाद पकड़ी, जब डीआरडीओ ने तत्कालीन रक्षा मंत्री अरुण जेटली की उपस्थिति में एक परीक्षण सुविधा केंद्र में एक किलोवाट के लेजर वेपन का टेस्ट किया था और अब डीआरडीओ इसमें अप्रत्याशित वृद्धि करके इसे 100 किलोवाट की क्षमता के साथ तैयार करने की योजना पर काम कर रहा है। तो दोस्तों, अब आप लोगों के दिमाग में एक दूसरा सवाल उठ रहा होगा कि आखिर ये दुर्गा काम कैसे करेगी। तो आपको बता दूं कि ब्रेकिंग डिफेंस के अनुसार लेजर तकनीक एक तरह से कांच के उपयोग से सूर्य की रोशनी को एक जगह केंद्रित करने जैसा है, जैसे एक मैग्नीफाइंग ग्लास सूर्य की रोशनी को एक जगह केंद्रित कर कागज को जला देता है। कम शक्ति वाले लेजर को कई सेकंड के लिए लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो सकती है, जबकि बड़े लेजर और शक्तिशाली लेजर वेपन बहुत जल्दी नुकसान कर सकते हैं। और तुलना के लिए एक क्रूज मिसाइल में गाइडेड सिस्टम वारहेड, ईंधन और टर्बोजेट इंजन जुड़ा रहता है, जो मिसाइल को लक्ष्य तक ले जाने में मदद करते हैं। और लेजर वेपन इस क्रूज मिसाइल के गाइडेड सिस्टम को क्षण भर में ही पिघला सकता है। साथ ही यह हथियार वारहेड या फ्यूल टैंक में विस्फोट करने की क्षमता भी रखता है। ऐसे में गाइडेड सिस्टम और वारहेड या फ्यूल टैंक में विस्फोट होने से एरोडायनेमिकली मिसाइल अनस्टेबल होकर क्रैश हो जाता है। और इनका इस्तेमाल लड़ाकू विमानों, ड्रोन और हेलीकॉप्टर को गिराने में भी किया जाता है। साथ ही लड़ाकू विमान के पायलट को अंधा करने की इसकी क्षमता इसे बेहद विनाशकारी बना देती है। और ये लेजर सिस्टम रडार की भी पकड़ में नहीं आते हैं। और दुर्गा लेजर तकनीक का इस्तेमाल करके भारत दूर से आ रही किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल को पलक झपकते ही नेस्तनाबूद कर सकती है। और दुर्गा की स्पीड ना तो दुश्मन को संभलने का मौका देगी और ना ही हमले का कोई सबूत छोड़ेगी। और कई रिपोर्टों के मुताबिक दुर्गा की स्पीड तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड तक हो सकती है, जो इसे बहुत ही प्रभावशाली व सटीक बना देती है। हालांकि ऐसी उच्च शक्ति वाले लेजर हथियारों को विकसित करना बेहद मुश्किल भरा कार्य होता है, क्योंकि हाई इंटेंसिटी लेजर पैदा करने के कारण इसका सिस्टम बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, जिसे समय के साथ ऑपरेट करना मुश्किल हो सकता है। और इकोनॉमिक टाइम्स के मुताबिक डीआरडीओ शॉर्ट, मध्यम और लॉन्ग रेंज के इन हथियारों को तैयार करने में बहुत तेज़ी से जुटा हुआ है। और ऐसा नहीं है कि केवल भारत ही इस हथियार पर कार्य कर रहा है, बल्कि अमेरिका ने समय से पहले ही अपने सीक्रेट वेपन लॉस पर कार्य करना शुरू कर दिया था। और फिलहाल यूएस की नेवी के पास दुर्गा जैसा ही एक लेजर वेपन मौजूद है, जो ड्रोन और हेलीकॉप्टर को बिना कोई मिसाइल छोड़े ही नीचे गिरा सकता है। और वर्ष 2014 में अमेरिकी नेवी के यूएसएस पोन्स में इस 30 किलोवाट के लेजर वेपन को इंस्टॉल किया गया था और दुश्मन बलों को चेतावनी के रूप में अंधा करने, ड्रोन को नीचे गिराने, नावों को अक्षम करने या हेलीकॉप्टर को नुकसान पहुंचाने में सक्षम है यह हथियार। और इस हथियार के घातक रूप को देखते हुए अमेरिकी सेना इसके बहुत शक्तिशाली संस्करण को बनाने में तेज़ी से जुटी हुई है। और इस साल की शुरुआत में अमेरिकी सेना 100 किलोवाट का लेजर हथियार विकसित करना चाह रही थी। बदलते सैन्य समीकरण के बाद कुछ ही महीनों बाद सेना ने 250 से 300 किलोवाट का हथियार बनाने का लक्ष्य बना दिया और यह लेजर सिस्टम कई क्रूज मिसाइलों को एक साथ बर्बाद करने में पर्याप्त होगा। वहीं दोस्तों, इस आधुनिक ज़माने में सेना को एक बुलेट फायर करने में आठ सौ रुपये के करीब खर्च करने पड़ते हैं। ऐसे में बड़े मिशन या युद्ध में देश को भारी भरकम खर्च वहन करना पड़ता है। साथ ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वारफेयर के समय में उन्नत मिसाइल और हथियारों से निपटने के लिए एक कदम आगे के हथियारों के साथ लड़ना पड़ सकता है। और ऐसे में दुर्गा की ऑपरेटिंग कास्ट कम और क्रूज मिसाइल को बर्बाद करने की क्षमता उसे मॉडर्न वारफेयर के लिए एक घातक हथियार बना देता है। हालांकि इस हथियार को डेवलप करने का खर्चा अभी भी काफ़ी भारी भरकम है और डीआरडीओ ने अभी शुरुआती चरण के बाद सरकार से 100 मिलियन डॉलर की मांग की है और वह दुर्गा की तरह लेजर वेपन से संबंधित कई परियोजनाओं पर कार्य कर रहा है। और इन परियोजनाओं में किलो एम्पियर लीनियर इंजेक्टर यानी कि काली प्रोजेक्ट, आदित्य और वायु रक्षा डैजलर भी शामिल है। और जानकारी के लिए भारत के अतिरिक्त चीन और रूस भी इस सिस्टम पर कार्य कर रहे हैं। दुबई में हुए एक डिफेंस एक्सपो में चीन ने ऐसे ही एक हथियार साइलेंट हंटर का मॉडल भी पेश किया था और चीन के मुताबिक यह हथियार अमेरिकी लॉस से भी शक्तिशाली है। हालांकि अभी तक चीन के पास ऐसा कोई हथियार होने के पर्याप्त सबूत नहीं हैं। अब दोस्तों, आप लोगों का क्या कहना है भारत के शक्तिशाली दुर्गा लेजर हथियार के बारे में? कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को दबाना ना भूलें ताकि ऐसी ही डिफेंस से जुड़ी खबरें हर रोज़ आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।